क्वेश्चन नंबर थ्री है how many seconds will a 500 metre long train take to cross a man walking with a speed of 3 kilometre per hour in the direction of the moving train if the speed of the train is 63 kilometre per hour. आपने टाइम बताना सेकंड्स में कितना लेगी 500 मीटर लंबी एक ट्रेन है। 500 मीटर लॉन्ग एक ट्रेन बनाओ, ये ट्रेन है, सपोज कर लो 500 मीटर लॉन्ग है, ठीक है। उसने एक मैन को क्रॉस करना है और जो मैन किस कितनी स्पीड से वॉक कर रहा है, ये सपोज करो मैन है, इसकी अपनी स्पीड है थ्री किलोमीटर पर आवर, इस स्पीड से मैन वॉक कर रहा है, ठीक है। In the direction of the moving train if the speed of the train, train की स्पीड भी रखी है सेम, जिस डायरेक्शन में ट्रेन जा रही है उसी डायरेक्शन में मैन मूव कर रहा है, और ट्रेन की स्पीड आपको दे दी कितनी, 63 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। आपने बताना जो ट्रेन है ये, ये जो ट्रेन है आपकी कितने समय में कितना टाइम लेगी इस मैन को पीछे छोड़ना है, इसने इसको क्रॉस करना है, ठीक है। ये भी रिलेटिव स्पीड वाला क्वेश्चन है, दोनों देखो ट्रेन और मैन दोनों एक ही डायरेक्शन में जा रहे हैं, तो जो रिलेटिव स्पीड बनेगी, जो हमारी रिलेटिव स्पीड बनेगी वो बनेगी 63 minus three means sixty kilometre per hour. क्यों ऐसा क्यों? अगर आपको मैन की स्पीड जीरो कर लो, मीन्स आप 63 में से ना 3 माइनस कर लो, मीन्स 60 बन गया, मीन्स मैन एक जगह रुका हुआ है और ट्रेन कितनी स्पीड से चल रही है, 60 से। आप ऐसा भी कह सकते हो, या तो ऐसा बोल लो मैन थ्री किलोमीटर पर की थ्री किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रहा है और ट्रेन किसकी स्पीड से जा रही है, 63 किलोमीटर पर आवर। या फिर आप ऐसे भी कह सकते हो कि ये जो थ्री किलोमीटर जिस स्पीड से मैन जा रहा है, अगर उसको ट्रेन की स्पीड में से माइनस कर लो तो इस, इसको ऐसे बोल सकते हो मैन एक जगह रुका हुआ है और जो ट्रेन है वो कितनी स्पीड से चल रही है, सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। दोनों एक ही बात है, ठीक है। ये रिलेटिव स्पीड का कंसेप्ट है। तो आपकी रिलेटिव स्पीड आई कितनी, सिक्सटी किलोमीटर पर आवर, और कितना आ, जो ट्रेन जो लेंथ है, डिस्टेंस कितना ट्रैवल करेगी ट्रेन मैन को क्रॉस करने के लिए, उतना ही जितनी उसकी इसकी लंबाई है। जो ट्रेन है ये मैन को तभी क्रॉस करेगी अगर वो अपने आप को पूरा ऐसे आगे ले जाए, है ना, पूरा। तो कितना डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा ट्रेन को, उसकी जितनी अपनी लेंथ है। तो लेंथ कितनी है ट्रेन की, दे रखी है 500 मीटर। तो टाइम पूछा आपसे कितना लेगी, टाइम आपको ऑप्शनों में सेकंड्स में दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे जो स्पीड है वो किलोमीटर पर आवर में है, इसको आपको पहले मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। चलो जी करते हैं। सिक्सटी किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में, में करने के लिए सिक्सटी इंटू करो फाइव बाई एटीन, ऐसे करो, ठीक है। अब सिक्स से काटो, सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सिक्स टेन ज़ा सिक्सटी, ठीक है। ये कितना है फिफ्टी अपॉन थ्री, ओके। तो टाइम निकाल लेते हैं। टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। डिस्टेंस कितना आया, डिस्टेंस दिया ही है आपको 500, और स्पीड कितनी आई आपकी फिफ्टी अपॉन थ्री। ये थ्री जो है ये ऊपर चला जाएगा, क्या बना Five hundred upon fifty multiply by three, fifty से काटो, फिफ्टी टेन ज़ा फाइव हंड्रेड, टेन थ्री ज़ा थर्टी, थर्टी सेकेंड्स लगेंगे इस ट्रेन को जो कि सिक्सटी थ्री किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रही है, एक मैन जो कि थ्री किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रहा है उसी की डायरेक्शन में जा रहा है, उसको क्रॉस करने के लिए। तो इसका आंसर क्या आएगा? Second option thirty seconds.